नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा, इस कार्यक्रम में मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश, और आज तीन मुद्दों पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। Hijab मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट का बटा हुआ फैसला, अब मामला चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के सामने आएगा, मगर उस मुद्दे से कई सवाल खड़े हो रहे हैं। मुद्दा नंबर दो, प्रधानमंत्री Narendra Modi चुनावी मोड में आ गए हैं, कह रहे हैं कि मुझे गाली दी जा रही है, कांग्रेस ने ठेका किसी को दे दिया है। उधर Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा से इस कदर बौखला गई है मोदी सरकार कि चुनाव आयोग ने नोटिस भेज दिया, जबकि कोई आचार संहिता नहीं है। मुद्दा नंबर तीन, प्रवेश साहिब सिंह वर्मा, वो व्यक्ति जो कि भाजपा का सांसद है, उसने भड़काऊ बयान दिया, कहा मुसलमानों का आर्थिक बहिष्कार होना चाहिए और उसकी गूंज सुनाई दे रही है। प्रधानमंत्री फिर खामोश हैं, देश के लिए शर्मिंदगी का एक और सबब, एक और वजह। मगर आइए शुरुआत हम करना चाहेंगे Hijab वाले मुद्दे से। जी हां, Hijab पर सुप्रीम कोर्ट का बटा हुआ फैसला आया दोस्तों। एक जज ने Karnataka High Court के फैसले को सही ठहराया और दूसरे जज जस्टिस Sudhanshu Dhulia ने मानवाधिकारों की बात की, बच्चों की शिक्षा की बात करी। मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि दरअसल उन्होंने कहा क्या है जो आपके स्क्रीन पर आया है। यह जरूरी है कि स्कूल में अनुशासन रहे, लेकिन यह अनुशासन स्वतंत्रता, सम्मान की कीमत पर ना हो। एक स्कूल छात्रा को स्कूल के गेट पर Hijab उतारने के लिए कहना उसकी गोपनीयता और गरिमा पर आक्रमण है। उन्होंने कहा कि यह आखिरकार पसंद का मामला है और कुछ नहीं है। सभी याचिकाकर्ता Hijab पहनना चाहते हैं, क्या लोकतंत्र में पूछना बहुत अधिक नहीं है? एक खबर जिसके कई पहलू हैं। क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत करना चाहेंगे हम भाषा के साथ।
अभिसार, मेरा मानना बहुत साफ है कि इस पूरे मामले में सुप्रीम कोर्ट ने निराश किया। निराश सिर्फ कर्नाटक की महिलाओं को या देश की महिलाओं को नहीं, उसने निराश किया देश के लोकतंत्र को, क्योंकि बुनियादी मामला है, हमें अधिकार है, जो फंडामेंटल राइट्स हैं उसके तहत मामला आता है। और जिस तरह से इसका राजनीतिकरण किया गया है, Hijab पॉलिटिकल इशू के तौर पे सुप्रीम कोर्ट ने देखा और इसलिए मुझे बहुत निराशा हुई।
क्या है इस खबर का पंच? अब उर्मिलेश बताएंगे।
अभिसार, मैं समझता हूं कि जस्टिस Sudhanshu Dhulia का जो जजमेंट है इस मामले में, मैंने दोनों का ध्यान से पढ़ा, दोनों माननीय न्यायमूर्तियों का। मुझे धुलिया साहब के जजमेंट से पूरी तरह सहमति है। क्यों? क्योंकि ये पसंद और स्वतंत्रता का मसला है, निजी अधिकार का मसला है, इसलिए आ, मैं नहीं समझता हूं कि इसमें कोई दीगर बात हो सकती है।
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि यह धार्मिक मुद्दा कतई नहीं है, यह सामाजिक मुद्दा भी कतई नहीं है, यह सिर्फ और सिर्फ धर्म के जरिए राजनीति साधने का मुद्दा है। हम ये ना भूलें कि इस मुद्दे पर किस तरह से बाकायदा इसके प्रायोजक थे जिन्होंने इस आंदोलन को भड़काया। यह सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक मुद्दा है और उसके अलावा कुछ नहीं। मेरे ख्याल से भाषा जो मुद्दा यहां पर जस्टिस धुलिया उठा रहे थे, उन्होंने कई अहम मुद्दे उठाए। उन्होंने कहा देखिए, हम एक ऐसे समाज में रह रहे हैं जहां बच्चियों के लिए शिक्षा अपने आप में बहुत ही प्रतिकूल हालात में उसको वो अंजाम देते हैं। और कुछ आंकड़े भी ये सामने उभर कर आए हैं कि जैसे ये मामला सामने उभर कर आया, कई मुस्लिम लड़कियां जो हैं वो घर में बैठ गईं।
जी।
अब सवाल ये कि एक अरसे से जब लड़कियां हिजाब पहन के स्कूल्स जा रही हैं तो राजनीति के चलते उनके अधिकारों पर इस तरह का वार करना मेरे ख्याल से इससे ज्यादा बेरहमी कुछ नहीं हो सकती।
और देखिए, जो मामले सारे आए अदालत में, जिस तरह से धुलिया जी ने भी कहा, और सारे तथ्य पब्लिक डोमेन में है।
हम्म।
यहाँ पर सबसे दिलचस्प बात यह है कि एक सिख महिला भी यहाँ पर आई और उन्होंने कोर्ट में कहा कि भाई जब मुझे सर ढकने का हक है, मैं सर ढकी हुई हूं, तो मुस्लिम महिलाओं को, मुस्लिम लड़कियों को तुम क्यों रोक रहे हो?
हम्म।
तो सवाल यहाँ रिलीजियस फ्रीडम का, और मुझे लगता है बहुत अहम यह है कि आपको चिंता किसकी है। आपको मुस्लिम लड़कियों की चिंता है, क्योंकि आप मुस्लिम महिलाओं पर तो बहुत राजनीति करते रहे, तीन तलाक वाला सारा मामला आपने मुस्लिम महिलाओं के लिए, वेलफेयर के लिए आपने बात की।
हम्म।
यहां पर जब मुस्लिम लड़कियों की पढ़ाई का मामला है, रिलीजियस फ्रीडम का मामला है, माइनॉरिटी की फ्रीडम का मामला है, और उससे भी बड़ी बात अभिसार, महिलाओं को छोड़ दीजिए, हक दीजिए कि वो डिसाइड करें क्या पहनेंगी नहीं पहनेंगी। यहां पर सुप्रीम कोर्ट में उनको ईरान याद आ रहा है, वो भूल गए कि ईरान में भी औरतें एक आतताई सत्ता के खिलाफ खड़ी हुई हैं, वहां पे उनका प्रोटेस्ट वो है।
हम्म। हम्म।
तो ये शर्म की बात है कि जो देश की सबसे बड़ी अदालत में पूरा विमर्श, सारे तथ्य सामने आए, हमारा कोर्ट पूरा भूल जाता है कि रिलीजियस फ्रीडम क्या है और मेरा अधिकार क्या है।
जी। जी। बिल्कुल। हम्म।
सवाल है कि let me decide over my body, मुझे अधिकार दीजिए कि मैं अपने शरीर के बारे में फैसला करूं।
बहुत अहम बात यहां भाषा कह रही है। देखिए, अक्सर लोग ये कहते हैं, खासकर जो लोग हिजाब के पक्ष में बात कहते हैं कि देखो ईरान में देखो क्या हो रहा है। दोनों मुद्दे समान हैं। बेशक एक जगह हिजाब के पक्ष में आंदोलन हो रहा है और दूसरी तरफ यह कहा जा रहा है कि मुझ पर जोर ना डाला जाए। दोनों जगह जोर का है, दोनों जगह एक औरत को यह फैसला करने का अधिकार है कि उसके शरीर पर उसका अधिकार है। पुरानी रूढ़ियां, सरकार की राजनीति इस पर हावी ना हो। मगर बुनियादी तौर पर कहा जा सकता है यहां पर उर्मिलेश जी कि इसके पीछे राजनीति है। आप जानते हैं कर्नाटक में भाजपा की बदतर हालत है, उन्होंने इसका इस्तेमाल यहां तक कि उत्तर प्रदेश के चुनावों में भी किया।
राजनीति है और को, कोरी राजनीति, उसके अलावा कुछ नहीं।
बेशक ये केवल राजनीति है और इसका और कोई अर्थ नहीं है, दिखाने के लिए केवल कि हम इस इशू को उठा रहे हैं। भाई सवाल इस बात का है कि दुनिया की जितनी बेहतरीन डेमोक्रेसी है अभिसार, हमने सबका तो नहीं लेकिन कुछ एक का मुआयना किया है।
हम्म
हमने ब्रिटेन में भी देखा, कई जर्नलिस्ट गए थे साथ, और हम लोगों ने लेस्टर और बर्मिंघम दोनों जगहों के डिफरेंट स्कूलों का एक हम लोगों ने विजिट किया था।
हम्म
ये कॉमनवेल्थ की तरफ से ये टूर आयोजित था। हम ऐसे स्कूलों में गए जहां बहुत देखकर दिलचस्प वाकया था कि एक तो ड्रेस नहीं थी कोई बच्चों की, एक कॉमन ड्रेस। दूसरी बात कि उसमें बहुत सारे ऐसे लड़के मिले जो पगड़ी बांधे हुए थे, कुछ लड़कियां मिली जो जिन्होंने अपने सर को बांधा हुआ था एक खास ढंग से।
हम्म
तो वहाँ पर कोई एतराज़ किसी को नहीं है, एक डेमोक्रेटिक कंट्री है और हम नज़ीर देते हैं, हम उदाहरण देते हैं कि साहब ऐसे देश हैं, हमको इतनी बेहतर अपनी डेमोक्रेसी बनानी है। आखिर भारत में क्या ऐसा है, कर्नाटक में ऐसा क्या मसला उठ गया कि आप एक तरफ आप कहते हैं कि नहीं साहब सिखों की पगड़ी ठीक है, हम सिखों के पगड़ी रखने के अधिकार का मैं स्वयं सम्मान करता हूं और होना चाहिए, फिर आप मुस्लिम महिलाओं के सर ढकने को या एक खास ढंग का वस्त्र पहनने के अधिकार को आप कैसे चुनौती दे रहे हैं?
हम्म
अब कहते हैं ईरान का मसला, और ईरान में तो खत्म हो गया जी, हमारे यहाँ क्यों रहेगा? अरे भाई ईरान में महिलाएं ही कह रही हैं कि हम नहीं वो पढ़ना ओढ़ना चाहते,
हम्म हम्म हम्म।
हम्म।
हम नहीं वो पहनना चाहते। जिस दिन
महिलाओं
वो वो आंदोलन यहाँ की महिलाएं करें ना।
जिस दिन अभिसार, जिस दिन भारत की महिलाएं कहेंगी कि हम कुछ भी नहीं, बुर्का नहीं लेंगे, हम ये नहीं करेंगे, हम उसका भी समर्थन करेंगे।
हाँ बिल्कुल।
इसलिए जस्टिस धुलिया, हमने पूरा उनका उनका जो जजमेंट है हमने देखा, पढ़ा ठीक से।
ठीक है,
मैं समझता हूं कि संविधान की पूरी की पूरी जो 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 धार्मिक स्वतंत्रता की का जो अनुच्छेद है, प्लस जो उससे एसोसिएटेड जितने अब तक के फैसले हैं, उसकी रोशनी में बेहतरीन फैसला है।
चलिए।
और मैं चाहूँगा और मेरी ये अपेक्षा है कि भारत का जो सुप्रीम कोर्ट है, जब कभी एक बड़ी बेंच फैसला करे, इस फैसले को जरूर ध्यान में रखें।
हाँ, मगर जो मुद्दा मैंने उठाया और मैं चाहूंगा कि आप दोनों उस पर प्रकाश डालें, हम ये नहीं भूल सकते हैं कि हिजाब के खिलाफ जो पूरा आंदोलन या कहा जा सकता है पूरा जो विवाद शुरू हुआ, हमारे सामने वो तस्वीरें थीं कि बाकायदा बीजेपी से जुड़े लोग थे, वो छात्रों को गमछे भगवा गमछे बांट रहे
भगवान यस
भगवा गमछा
थे,
यस बांट रहे थे।
डाल गया।
पगड़ियां बांट रहे थे। ये तमाम चीजें कैमरे पर हैं। This was a sponsored event.
और सबसे बड़ी बात है अभिसार कि ये तो स्पॉन्सर्ड है। स्पॉन्सर्ड किस लिए है? क्योंकि वे चाहते हैं कि देश के मुसलमानों का दानवीकरण हो, उन्हें बहुत ही खराब ढंग से पोर्ट्रे, बहुत ही पिछड़ा हुआ समाज, जिसकी कोशिश 2014 से लेकर 22 तक हर मौके पे भाजपा कर रही है।
टीवी में डिबेट्स भी वैसे हुए, भाषा टीवी में सारे डिबेट्स वही थे जो आप कह रही हैं, उसी चीज को आगे बढ़ाया जा रहा था।
सारे डिबेट, सारे डिबेट। अब आप जी, आप लगातार जो है नफरत, जो इस्लामोफोबिया है कि आप मुसलमान के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ नफरत फैलाना, उसे बहुत पिछड़ा, बहुत बर्बर दिखाना चाहते हैं। और इसके लिए जिस तरह से शर्मनाक है कि तमाम भारतीय नागरिक, वो तमाम महिलाएं, तमाम लड़कियां जो हिजाब पहने हुए हैं, जो पढ़ने का अधिकार मांग रही है, जो उनका फंडामेंटल राइट है अभिसार, कोई और बात नहीं है, वो फंडामेंटल राइट है कि उनको शिक्षा का अधिकार मिले, कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो।
हम्म ठीक है,
वहां पर आप देखिए कि क्योंकि आपका पॉलिटिकल एजेंडा है, आप मुसलमानों के आधार पर वोट लेना चाहते हैं, लोगों को बांटना चाहते हैं, इसलिए सिर्फ और सिर्फ इसलिए आप इतनी बड़ी साजिश रचते हैं कि लड़कियों को शिक्षा से बाहर किया जाए, स्कूल से बाहर किया जाए, और गुंडों की एक ब्रिगेड, मुझे तो उन बच्चों पर, उन लड़कों पे तरस आता है जिन्हें इस भगवा ब्रिगेड ने गुंडों में तब्दील कर दिया।
हम्म ठीक है, ठीक है,
उनको पढ़ने लिखने की जरूरत नहीं, वो बस गमछा डालते हैं, कहीं भी पहुंचेंगे और वो अबव द लॉ, कानून से ऊपर होकर लड़कियों को प्रभावित कर रहे हैं।
मैं ठीक है, मैं इसका एक और पहलू जो है उसकी तरफ आपका ध्यान खींचना चाहता हूं। ये जो दोहरे मापदंड हैं, मसलन हम यहां देख रहे हैं कि कई लोग जो हिजाब के पक्ष में तो बात कर रहे हैं, मगर ईरान में आके उनके तेवर बदल जाते हैं। कई मुस्लिम इंटेलेक्चुअल्स भी उसमें शामिल हैं। तो ये दोहरे मापदंड भी तो नहीं होने चाहिए। इस इस खबर का यह पहलू भी है उर्मिलेश जी।
अभिसार बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, और मैं तो ये कहता हूं कि मुस्लिम समाज में भी अगर कोई इंटेलेक्चुअल या अपने को ह्यूमन राइट्स का नुमाइंदा कहने वाला व्यक्ति या कोई भी पढ़ा लिखा व्यक्ति अगर कहता नहीं साहब ईरान की महिलाएं तो ठीक नहीं कर रही हैं जी, ये हमारे धार्मिक उसूलों के खिलाफ जा रही हैं, मैं समझता हूं ये नॉनसेंस है।
हाँ, हम्म
और इस आधार पर हम आपकी भारत में भा, भारत में आपका इस आधार पर हम समर्थन नहीं कर सकते कि आप यहाँ की माइनॉरिटी कम्युनिटी के हैं लेकिन आप ईरान की महिलाओं के पक्ष में नहीं उतर रहे हैं।
हम्म
आप कह रहे हैं नहीं साहब यहाँ तो इस्लाम कहता है।
मैं मैं एक बात बताऊं
मैं मैं
जी जी
भाषा, मैं आपको एक
मैं
जी जी जी
और चीज बताता हूं, मैं नाम, हाँ।
न तो मैं तो ए, मैं तो एक सेकंड, मैं तो इस मामले में न तो हिंदुत्व के साथ हूं न मैं इस मामले में इस्लाम के साथ हूं, मैं मनुष्यता
हम्म मैं मैं आपको,
अभी साहब, मैं आपको चार लाइनें आपके साथ आपके साथ शेयर करती हूं दर्शकों को।
के साथ हूं, मैं मनुष्यता के साथ हूं।
Mahsa Amini पर मैंने एक लंबी कविता लिखी, उसकी चार लाइनें। Mahsa Amini वो हैं जिन्होंने ईरान में जिनकी हत्या हुई पूरी की पूरी। Mahsa Amini, तुम्हारा चेहरा चमकता है भारत में हिजाब के हक के लिए लड़ रही लड़कियों के अक्स में। ईरान हो, भारत हो या अमेरिका या फिर कोई भी मुल्क, अपने तन पर अपना हक मांगने वाली औरतों के चेहरे, तनी हुई मुट्ठियां घुलने मिलने लगी हैं तुमसे। तुम बन गई हो हम हम औरतें।
ठीक है,
तो यहां औरतों का सवाल है, धर्म का सवाल नहीं है।
बिल्कुल, एक
I have a right, मेरा अधिकार मेरे तन पर है, मैं कैसे पहनूं, साड़ी पहनूं या पैंट पहनूं, ये हक है।
हम्म एक औरत एक औरत ये फैसला करेगी। और मैं आपको बतलाना चाहता हूं, मेरी एक या दो दिन पहले कुछ पत्रकारों से बात हो रही थी, अब जाहिर सी बात है मैं नाम नहीं ले सकता उनका, उनका यह कहना था कि भाई हम हिजाब पर नहीं बोल सकते क्योंकि हमें बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो वो दोहरे मापदंड जिसका मैं जिक्र यहां पर उर्मिलेश जी से कर रहा था ना, वो यहां पे कई लोगों में है, और ये दोहरे मापदंड नहीं हो सकते। जब आप हक की आवाज कर रहे हैं, जब आप अधिकार की आवाज कर रहे हैं, तो आपको हर जगह अधिकार की बात करनी पड़ेगी। इससे पहले कि हम अपने अगले विषय की तरफ जाएं, आप सबसे एक अपील, आप जानते हैं कि मौजूदा दौर में असली पत्रकारिता एक बहुत ही मुश्किल पेशा है। असली पत्रकार, खासकर आप लोगों के मुद्दे उठाने के लिए जज्बा चाहिए, हिम्मत चाहिए, क्योंकि उस पर काबू पाने के लिए सरकार लगातार निशाना साधती रहती है। और इस दौर में हम चाहते हैं कि हमारे दर्शक हमारा समर्थन दें। हमारी आपसे अपील है दोस्तों कि आप हमारा साथ दें, हमारा समर्थन दें। और नीचे मैं आपको एक लिंक दे रहा हूं दोस्तों, इस लिंक पर जाएं, हमें अपना समर्थन दें। यह लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मौजूद है। चलिए अब हम दूसरे मुद्दे की बात करते हैं। दूसरा मुद्दा क्या है दोस्तों? प्रधानमंत्री Narendra Modi ने इस बार एक चुनावी रैली में कहा कि मुझे गाली देने का ठेका अब कांग्रेस ने किसी और को दे दिया। और जाहिर सी बात है, यहां इशारा आम आदमी पार्टी की तरफ था। आम आदमी पार्टी के नेता का एक पुराना वीडियो जिसमें उन्होंने प्रधानमंत्री के लिए नीच शब्द का इस्तेमाल किया था। अब बीजेपी उसे बहुत बड़ा मुद्दा बना रही है। दूसरी तरफ Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा के लिए चुनाव आयोग का नोटिस आ गया कि भाई आप बच्चों का इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं, जबकि कोई आचार संहिता नहीं है। यानी कि भाजपा का वही ड्रामा, वही अंदाज़ बयां फिर शुरू हो गया है। क्या इस खबर का पंच? शुरुआत हम उर्मिलेश जी से करना चाहेंगे।
अभिसार, हर चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी इस तरह के चुनाव पैंतरे अख्तियार करने में हमेशा आगे रहती है और बहुत ही भद्दे ढंग से इसका इस्तेमाल किया जाता है। अभी जैसे आपने इटालिया साहब का एक जिक्र किया, जो आम आदमी पार्टी के गुजरात के अध्यक्ष हैं, उनका कि उनके बारे में ये हुआ, अरेस्ट हुआ, ये वगैरह। मुझे तो लगता है कि उनको ये सब जानबूझकर योजना के तहत हुआ ताकि एक उनको उनको फोकस में लाया जा सके, उस पार्टी को फोकस में लाया जा सके। ये भारतीय जनता पार्टी अपने पक्ष में ये काम कर रही है। गुजरात के कॉन्टेक्स्ट में मैं ये कह सकता हूँ, ये पूरी तरह नियोजित चुनावी पैंतरा है।
क्या इस खबर का पंच? भाषा बताएं।
देखिए अभी सर, मुझे तो बहुत साफ लग रहा है कि मोदी जी परेशान हो गए हैं, काफी परेशानी में, बहुत डेस्पिरेशन है, बहुत आक्रामक हो गए हैं। और जिस तरह से आक्रामक होके वो बार-बार फोटोशॉप कर रहे हैं, उससे लगता है कि Rahul Gandhi की जो भारत जोड़ो यात्रा चल रही है उसने बहुत गहरे उनको प्रभावित किया है। उनको लग रहा है कि उनकी जो पब्लिसिटी है, उनका जो एक छत्र साम्राज्य है, वह कहीं ना कहीं हिल रहा है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि भारतीय जनता पार्टी की जो राजनीति है ना, जिसमें एक धार हुआ करती थी, अब वो बहुत ही उबाऊ हो गई है, बहुत ही प्रत्याशित हो गई है, बहुत ही प्रिडिक्टेबल हो गई है। जनता को यह क्यों नहीं दिख रहा मैं नहीं जानता हूं, मगर हर चुनाव में वही अंदाजे बयां, इसलिए मैं कह रहा हूं यह पूरी तरह से प्रिडिक्टेबल हो गई है।
जाहिर सी बात है, प्रधानमंत्री Narendra Modi के बारे में अगर कोई नीच शब्द का इस्तेमाल कर रहा है, उनकी मदर का जिक्र कर रहा है, उनकी मां का जिक्र कर रहा है, जो कि गैर राजनीतिक शख्सियत है, उसकी कड़े शब्दों में आलोचना की जानी चाहिए। मगर बड़ी बात यह कि एक दूसरा पहलू भी है। Rahul Gandhi भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं और चुनाव आयोग National Commission for Child Rights Protection पर उन्हें नोटिस भेज रहा है, कह रहा है कि आप बच्चों का इस्तेमाल कर रहे हैं। ढेरों ऐसी तस्वीरें हैं जहां प्रधानमंत्री खुद अपनी रैली में बच्चों के साथ खड़े हुए हैं। मतलब हद ही है, जैसे अति हो जाती है भाजपा की राजनीति और उनकी हरकतों को देखा जाए तो।
अभी सर, मैं समझता हूं कि भारत में स्वतंत्रता के बाद कोई ऐसी पॉलिटिकल पार्टी इमर्ज नहीं की आज तक जिसने राजनीति में, समाज में गालियों का उतना इस्तेमाल किया हो, अपशब्दों का उतना इस्तेमाल किया हो, लोगों को बेइज्जत करने वाले मुहावरों का इतना इस्तेमाल किया हो जितना भारतीय जनता पार्टी नाम की पार्टी ने किया है। लेकिन ये मीडिया के कारण, मेनस्ट्रीम मीडिया के कारण उसके मुद्दों पर कभी बात नहीं होती। और Sonia Gandhi, पिनरई विजयन, Rahul Gandhi या कोई पत्रकार कुछ भी अगर टिप्पणी कर देता है भारतीय जनता पार्टी के किसी नेता के विरुद्ध, तत्काल वो इतना बड़ा पहाड़ खड़ा हो जाता है कि आप कल्पना भी नहीं कर सकते।
हम्म
मैं किसी भी व्यक्ति को अपशब्दों के जरिए एड्रेस करने को गलत मानता हूं, लेकिन ये एक्सपर्टाइज भारत में सिर्फ बीजेपी के पास है।
हम्म हम्म
और अभी आप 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 अभी आप
हम्म।
जी।
देखिए, जितने लोग केंद्र में मंत्री हैं उनमें से कितने ऐसे लोग हैं जो इस तरह के अपशब्दों का उन्होंने जमकर इस्तेमाल किया है।
अरे स्मृति ईरानी जी।
मैं मैं एक चीज जोड़ना चाहूंगा, आप जो कह रहे हैं मैं एक मिनट रोकना चाहूंगा, फिर आप आगे बात पूरी कीजिएगा।
हाँ हाँ हाँ
आजाद भारत के इतिहास में यह पहली सरकार है जहां सरकार की आलोचना को देशद्रोह के साथ जोड़ा गया है, धर्म विरोध के साथ जोड़ा गया है। इससे बड़ी गाली क्या हो सकती है?
एग्जैक्टली।
मगर मैं अगर आपकी आलोचना करूं तो आप मुझे देशद्रोही बताएंगे, मैं आपकी आलोचना करूं तो आप मुझे हिंदू विरोधी बताएंगे।
मैं आपको मैं आपको बताऊं कि मैं जब पत्रकार नहीं था, जब मैं छात्र था, तब भी हम लोगों ने मिसेस गांधी, श्रीमती इंदिरा गांधी जो देश की प्रधानमंत्री थी, उनके खिलाफ न जाने कितनी सारी बातें कहा करते थे।
इससे गंदी गाली क्या हो सकती है?
और कुछ ऐसी बातें भी होती थीं जो हमें हमें उस समय नहीं कहना चाहिए था, क्योंकि हम लोग छात्र थे, स्टूडेंट थे और नारे ऐसे लगते थे और उन नारों को हम लोग भी फॉलो करते थे।
हम्म
और तमाम पार्टी के, अब जैसे उदाहरण के तौर पे चौधरी चरण सिंह उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे एक दौर में, उसके बाद वो देश के उप प्रधानमंत्री और तमाम प्रधानमंत्री भी बने।
जी। हम्म
इसके अलावा चंद्रभान गुप्ता, लालू यादव, मुलायम सिंह यादव, हाँ क्या
नहीं, लालू यादव के बारे में तो भाषा पूरा एक बॉलीवुड में उनको जिस तरह से उनका चित्रण किया गया है कॉमेडियन के तौर पर, एक
जी जी।
नहीं, आपने कितना
खलनायक के तौर पर,
क्योंकि देखिए क्योंकि
ज्यादा
प्रधानमंत्री ने तो प्रधानमंत्री तो इसका सामना भी नहीं किया है।
देखिए ये एक बात नहीं नहीं एक बात बहुत ज़रूरी है जो आपने कही कि यहाँ पर सारी सारी कोशिश है कि डिसेंट यानी विरोध का जो स्वर है वह देशद्रोही हो गया है।
एग्जैक्टली
हम्म।
सरकार की आलोचना यानी देश की आलोचना, मतलब ये जो एक पैराडाइम शिफ्ट किया इन्होंने, पूरी की पूरी परिभाषा ही बदल दी कि आप मोदी के खिलाफ बोलते हैं।
देखिए,
अब मोदी जी देखिए लगातार बोल रहे हैं अर्बन नक्सल, किसको बोल रहे हैं?
हम्म।
Medha Patkar को बोल रहे हैं, तमाम और लोगों को बोल रहे हैं, तमाम राजनीतिक दलों को बोल रहे हैं।
हम्म।
ये गाली नहीं है, ये भी तो एक अपमानजनक शब्द है एक ऐसी महिला पर जो जिंदगी भर गांधी और आप
हम्म। और नहीं, और न सिर्फ गाली भाषा, न सिर्फ गाली है, न सिर्फ गाली है, मगर हमने देखा है जिन लोगों पर यह आरोप लगाए गए हैं उन्हें आप दो दो साल से जेल में सड़ा रहे हैं।
जेल में सड़ा रहे हैं। और दूसरी बात ये,
ठीक है, अर्बन नक्सल एक बहुत ही खतरनाक शब्दावली है जिसका प्रधानमंत्री इस्तेमाल करते हैं चुनावी रैली में।
क्योंकि आप लगातार चाहते हैं कि ये सारे लोग जो भी विरोध में बोल रहे हैं, जो पत्रकार बोल रहे हैं, जो लेखक लिख रहे हैं, जो सोशल मीडिया है, अरे लोकतंत्र चलेगा कैसे अगर आपके आलोचना नहीं होगी? तब तो सिर्फ मोनार्की हो जाएगी ना।
और सबसे बड़ी बात है कि
हाँ
तो ये एक
हमारी जो
ठीक।
जो बहुत बड़ी कोशिश है।
संस्थाएं हैं, सबसे बड़ी बात है कि जो हमारी संस्थाएं हैं लोकतंत्र की, वो इस तरह से मर गई हैं कि वो कभी नहीं कहती सरकार पर कि आप कैसे किसी को अर्बन नक्सल कह सकते हैं, आप कैसे किसी को कुछ भी कह सकते हैं।
हम्म हम्म
तो आप शशि थरूर की धर्मपत्नी को कुछ कह सकते हैं, Sonia Gandhi को कुछ कह सकते हैं,
नहीं बोलिए ना, पचास करोड़ की
पचास करोड़ की
लालू यादव, हाँ हाँ
गर्लफ्रेंड, जर्सी
गर्लफ्रेंड बोलते हैं आप,
हाँ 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 ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, तो तो लालू यादव को कुछ भी कह सकते हैं, किसी के बारे में कुछ कह सकते हैं, लेकिन आपके बारे में अगर कोई राजनीतिक टिप्पणी भी करता है तो वो देशद्रोही हो जाता है।
काऊ, कांग्रेस की विधवा, शिखंडी।
मुझे लगता है कि ये इसकी वजह से एक बड़ा काम, एक एक जो बड़ी दुर्गति इस देश की हुई है कि हमारे चुनाव आयोग, हमारे कोर्ट्स, हमारे अन्य जो लोकतांत्रिक जो संस्थान हैं, सभी ऐसा लगता है कि इस मुद्दे पर एक तरफा हैं कि एक बार
मैं मैं एक चीज उसमें ऐड करना चाहूंगा, एक चीज ऐड करना चाहूंगा। आपने संस्थाओं की बात की, नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन बुलाता है आम आदमी पार्टी के नेता Gopal Italia को। उनकी जो अध्यक्ष हैं उनका आप इतिहास देखिए, उन्होंने खुद कितने अपशब्दों का इस्तेमाल किया है पूर्व प्रधानमंत्री के बारे
या
हाँ।
में, पूर्व सेना प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल सुहाग के बारे में यह कहा था कि अब ये सेना प्रमुख बन गए हैं, ये आर्मी की सुहाग रात है।
हम्म
आपने गोपाल को बुलाया और गिरफ्तार करवा दिया। भाई ये आपके दायरे में नहीं था गिरफ्तार करवाना, आपने गिरफ्तार करवा दिया, और वो दो तीन साल पुराने बयान को लेके।
जी। हम्म और देखिए नहीं नहीं, और मजेदार बात है, आपको दो तीन साल पुराने बयान ऐसे, अच्छा मुझे अभिसार ये भी लग रहा है कि पूरी नंगई पर उतरे हुए हैं, बेशर्मी की भी इंतहा हो गई है कि आप जो कर रहे हैं उसमें आपको जरा भी चिंता नहीं कि आपकी कमीशन की साख क्या है। जीरो बटा सन्नाटा है मैडम आपकी साख, क्योंकि जब महिलाओं पे अत्याचार होता है, अंकिता
हम्म
तो आप कुछ नहीं।
भंडारी पर होता है, तब तो आप गायब हो जाती हैं, तब तो सारा सारा का सारा पैचअप होने लग जाता है।
हाथरस। हम्म
और इससे भी बड़ी बात ये कि आप जो बदले की राजनीति है उसका एक अस्त्र बन गई है कि आपको बदले की राजनीति करनी है। और अभिसार एक चीज हमें नहीं भूलनी चाहिए कि यहाँ जो नफरत और गालियों की बात कर रही है, इसकी कमान किसने संभाली है?
हम्म।
गुजरात में कौन गालियां दे रहा है? खुद प्रधानमंत्री Narendra Modi विपक्ष के ऊपर तमाम असंसदीय शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं अपने भाषणों में।
हम्म।
इससे बौखलाहट लग रही है अभिसार, मुझे लग रहा है कि बहुत बड़े पैमाने पर एक बौखलाहट है जो अन्य अन्य मोर्चों पे, डिफरेंट मोर्चों पे जाहिर हो रही है।
और मुझे लगता है देखिए इस तरह की संस्कृति को सामान्य कर देना, सामान्य कर देना और खुद को एक विक्टिम के तौर पर पेश करना, मुझे कहीं ना कहीं भाजपा के जो समर्थक हैं, कट्टर अंधभक्त हैं, उन्हें खुद से सवाल पूछना पड़ेगा। एक व्यक्ति जो अपने आप को छप्पन इंच का सीना जैसे शब्दों से नवाजते हैं, तमाम ऐसी बातें करते हैं, वो इतने छुई मुई तो नहीं हो सकते ना कि अगर किसी ने कुछ कह दिया तो उस पर इतनी जोरों से उसका, उसकी प्रतिक्रिया होने लगती है।
आई थिंक समाज में एक बड़ा हिस्सा बिल्कुल वाकई एक एक अंधता सी पैदा हो गई है।
हम्म।
ऐसा लगता है कि लोग सोचना बंद कर दिए हैं, समझना बंद कर दिए हैं। अच्छा, इसमें मीडिया की बहुत बड़ी भूमिका है। आप मानिए या ना मानिए, देखिए, क्योंकि हम सब मीडिया के पार्ट हैं, मेन स्ट्रीम मीडिया में एक ही तरह की चीज़ें चल रही हैं, एक ही पार्टी का महिमा मंडन हो रहा है, एक ही नेता के बारे में सब कुछ कहा जा रहा है, दूसरा कोई पक्ष ही नहीं।
हम्म। हम्म।
आप कह रहे हैं कोई किसी ने कहा,
मैं मैं यहां एक चीज जोड़ना चाहता हूं उर्मिलेश जी, आप जानते हैं जी न्यूज में एक कार्यक्रम चला जहां पर उनके प्राइम टाइम में कहा जा रहा था कि प्रधानमंत्री की अवमानना को एक अपराध माना जाए।
देखिए,
यानी कि ये इतने ऐसे अजीबोगरीब न्यूज चैनल्स हैं कि प्रधानमंत्री की आलोचना को अब ये गुनाह बना देना चाहते हैं।
और उसके साथ साथ स्तुति ज्ञान आपने वो देखा ना, जिस तरह समय उज्जैन में महाकाल का सारा चल रहा था फोटोशॉप, उस समय जितने टीवी एंकर्स वहां पहुंचे थे वो जितना भाजपा प्रवक्ता बात कर रहे थे उससे ज्यादा बढ़कर पूरी की पूरी जो पीआर इंडस्ट्री है उसके प्रवक्ता लग रहे थे, जो हमारे टीवी चैनल्स कॉरपोरेट मीडिया के तमाम पहुंचे हुए थे।
This हम्म
इसमें नाम लेने की जरूरत नहीं है, अभिसार सारी दुनिया देख रही थी।
मैं आपको एक बात बताऊं, मैं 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 एक, एक, एक ठीक है,
कहते हैं हमें आध्यात्मिक ज्ञान हुआ आजादी के बाद पहली बार यह दृश्य, मतलब मुझे समझ नहीं आता 2014 के बाद से कितनी बार पहली बार ये लोग दृश्य देखते हैं। हर चुनाव के समय पहली बार आ, कोई दृश्य घटित होने लगता है।
हम्म मैं मैं वही तो बताता हूं। सबसे बड़ी बात, दो चीजें मैं यहां कहना चाहता हूं। पहली बात जो आपने बात कही ना, दुख की बात यह है कि आपके और मेरे, हम हम जैसे तीन पत्रकार माइनॉरिटी में हैं पत्रकारिता में, नंबर एक। नंबर दो, ये जो आपने जिक्र किया जिस तरह से वो एंकर्स जो बता रहे थे कि हमें ऐसा आध्यात्मिक बोध नहीं हुआ, हमने ऐसा धार्मिक दर्शन नहीं हुआ। अरे आप हिंदू धर्म का अपमान कर रहे हैं, आप धर्म को राजनीति के साथ कैसे जोड़ रहे हैं, व्यक्ति विशेष के साथ कैसे जोड़ रहे हैं? मुद्दा यहां पर यही है कि आप हिंदू धर्म का अपमान कर रहे हैं और जो हम यहां सोच रहे हैं ना, हम एक माइनॉरिटी में। चलिए अब तीसरे मुद्दे को का जिक्र हम रुख करते हैं जो अपने आप में बहुत जरूरी मुद्दा है। प्रवेश साहिब सिंह वर्मा, एक सांसद जो आर्थिक बहिष्कार की बात करता है, उसको लेकर अब तक बीजेपी ने कोई एक्शन नहीं लिया।
और यही नहीं, आज आप जानते हैं कि गुड़गांव गुड़गांव में कल रात को एक मस्जिद के अंदर घुस के कुछ लोगों ने हमला किया है। भाजपा के नेता लगातार आर्थिक बहिष्कार की बात कर रहे हैं। अब ये विक्रम सैनी हैं, भाजपा के विधायक, उनका एक बयान सामने आया है कि करवा चौथ के दौरान हिंदू महिलाएं जो हैं वो मुस्लिम महिलाओं के हाथ से मेहंदी न लगवाएं। किस तरह की सोच है ये? क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत करेंगे हम उर्मिलेश जी के साथ।
देखिए, बहुत सारे लोग कह देते हैं, मीडिया में भी कई बार ये बातें आ जाती हैं और नेता भी कहते हैं उन पार्टियों के, ये फ्रिंज एलिमेंट। भाई ये तो फ्रिंज एलिमेंट कैसे, ये तो पार्लियामेंटेरियन है आपके, आपके ये इतने बड़े नेता हैं, इनको कुछ भी आप भविष्य में बना सकते हैं किसी बड़े पद पर। और ऐसे अनेक लोग हैं, ऐसे लोग भी हैं जो प्रदेशों के चीफ मिनिस्टर्स बने हुए हैं, वो भी इस तरह के बयान देते रहे हैं। तो <clears throat> भले ही उन्होंने अपने बयान में धर्म विशेष का नाम नहीं लिया, लेकिन उनका जो इशारा था वो बिल्कुल साफ था कि वो किस कम्युनिटी के बारे में कह रहे हैं। मुझे लगता है विशाल, ये फ्रिंज एलिमेंट का मामला नहीं है, पार्टी की पूरी केंद्रीय राजनीति का ये आधार है।
क्या है इस खबर का पंच? भाषा?
देखिए अभिसार, ऐसा लगता है कि नफरती का, नफरत फैलाने का जो पूरा का पूरा ठेका है अब मोदी जी ने अपने सांसदों और विधायकों को सौंप दिया है। अब उन्होंने सीधे सीधे कहा है कि आप लोगों को बांटिए, नफरत फैलाइए, और 100% गारंटी इस बात की है कि ये सारे अनकॉन्स्टिट्यूशनल बातें, अनकॉन्स्टिट्यूशनल स्पीचेस पब्लिक डोमेन में है, लोगों के सामने है, लोगों से सहमति भरवाई जाती है और कहीं कुछ नहीं होता। यानी पूरी की पूरी खुली छूट है नफरत फैलाने की, ताकि लोग ना जुड़ें। अभिसार, आपका क्या है इस पे पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि इसकी कीमत देश चुकाएगा, इसके अंतर्राष्ट्रीय परिणाम होंगे। एक पॉलिटिकल पार्टी ये सोचती है कि अगर इसके जरिए वो सिर्फ वोट्स हासिल करेगी, ऐसा नहीं होता है। ये समाज एक ताने बाने से चलता है, हम आपस में जुड़े हुए हैं। आप जब इस तरह की हरकतें करते हैं, गुरुग्राम का मैंने जिक्र किया, आप ये नहीं समझ रहे हैं कि आप देश को किस कदर खोखला किए जा रहे हैं। चर्चा का आगे बढ़ाते हैं। भाषा ने हालांकि यहां पे कहा कि प्रधानमंत्री Narendra Modi की रजामंदी से सब हो रही है। मैं कुछ और कहना चाहता हूं, जब आप एक देश के प्रधानमंत्री होते हैं तो आपको देश की इज्जत का भी ख्याल होता है। हम्म चलिए, आपको देश के मुसलमान का ख्याल ना हो, आपको देश के अमन चैन का ख्याल ना हो, आपकी वो जो तीन मित्रों है ना, मुकेश अंबानी, गौतम अडानी साहब और लाला रामदेव, इनके तो धंधे हैं मिडल ईस्ट में। अरे धंधे के सहारे ही तो इस पर हरकत कीजिए, जो कम से कम नुपुर शर्मा के टाइम पे किया था, कम से कम वैसे ही सोच लो।
देखिए अभी सर, मैं समझता हूं कि बिल्कुल आपने वाजिब सवाल उठाया कि ये इसके इतने अंतर्राष्ट्रीय इसके अर्थ हैं कि कहीं आपकी पूरी इकॉनमी, आपका पूरा जो सामरिक जो एक संतुलन है पूरी दुनिया में आपने बना कर रखा है या कोशिश करते हैं कम से कम उसमें उसमें अचानक इतना बड़ा उलटफेर हो सकता है कि भारत के लिए मुश्किलें बढ़ जाएंगी। और आज दुनिया में चीज़ें बदल रही हैं बहुत तेज़ी से, दुनिया में पोलराइजेशन जो है उसका उसका जो चरित्र है बदल रहा है। तो एक तो ये एंटी नेशनल एक्टिविटी भी है जो इस तरह के सांसद कर रहे हैं या कोई भी दल का नेता कर रहा है, खासकर भारतीय जनता पार्टी का, वो एंटी नेशनल एक्टिविटी है।
हम्म
मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ, किसी किसी व्यक्ति की आलोचना नहीं होती है एंटी नेशनल एक्टिविटी जैसा कि ये लोग बताते हैं, बल्कि अपने मुल्क को कमज़ोर करने पर आमादा अगर आप हैं और आप देश के खिलाफ बयान दे रहे हैं, आप धार्मिक विद्वेष पैदा कर रहे हैं, नफरत पैदा कर रहे हैं, ये देश के खिलाफ है।
हम्म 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 हम्म
एक सेकंड, एक सेकंड।
आप जानते हैं, हाँ हाँ।
और मुझे दूसरी बात ये कहनी है अभिसार इस बारे में कि हमारे देश में जो कम्युनल राइट्स की हिस्ट्री अगर आप पढ़िए, सांप्रदायिक दंगों की, उसमें भी एक बड़ा मेजर जो एस्पेक्ट रहा है वो माइनॉरिटी कम्युनिटी के जो इकोनॉमिक बेस है उसको डिमोलिश करना और उसके आर्थिक आधारों को उन पर कब्जा करना।
ठीक है, हम्म
अनेक ऐसे महाराष्ट्र में दंगे हुए, उत्तर प्रदेश में दंगे हुए, उन इलाके में हुए जहां माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोगों के इंडस्ट्रीज थे।
ठीक है। और आप आपने जो आपने जो कही बात, मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि देखिए प्रवेश वर्मा ने तो बात कही,
देखिए, हाँ,
जी,
यह आदमी पहले भी इस तरह से हरकतें करते रहा है। इसके अलावा अगर आप विक्रम सैनी का बयान देखें कि भाई मेहंदी मुस्लिम महिलाओं से ना लगवाएं,
कारोबार,
हम्म,
और अगर आप नंद गुर्जर जो इनका एक और विधायक है उसका बयान यह था कि पुलिस करे एक्शन करे इन मुसलमानों पर, कुछ नहीं होगा, यूपी मॉडल की वो बात कर रहे थे।
जी जी, देखिए, हाँ
मेरे ख्याल से आज जो गुरुग्राम मस्जिद में जो कल रात हमला हुआ, ये उसी सोच से हिम्मत पाकी, देखिए पुलिस तो हमारे खिलाफ कुछ करेगी नहीं।
जी, क्योंकि देखिए, हाँ, क्योंकि देखिए ये जो पूरा इलाका है, जिस गुरुग्राम की आप बात कर रहे हैं, जिस इलाके में हुआ है, वो बेसिकली भाईचारे के लिए जाना जाता रहा है।
हम्म
तो उस भाईचारे को तोड़ने के लिए जब आपके विधायक वहां खड़े हैं, सारे लोग खड़े हैं, तो आपको लगता है कि यहाँ पर आप अपनी गुंडागर्दी करेंगे। इससे भी अहम बात जो मुझे लगता है, इसका जवाब जो बहुत मजेदार है, आपने अडानी जी की, अंबानी जी की, रामदेव जी की बात की। मैं तो कह रही हूँ देश में अगर आप मुसलमानों का विरोध करने की बात कर रहे हैं, इकोनॉमिक बायकॉट का, योगी जी का क्या करेंगे? लुलु मॉल का क्या करेंगे आप? लुलु मॉल, उसमें तो मुसलमान को ही बगल में बैठाकर आप लखनऊ में आपने लुलु मॉल स्टार्ट कराया, और उसके बाद पेट्रोल डीजल का क्या करेंगे अभी सर?
हम्म हम्म इस बात का जिक्र तेजस्वी
वो तो आता मुसलमान देशों से है।
यस,
अब आप तेजस्वी तेजस्वी ने कहा ना कि भैया आप क्या गौमूत्र से चलाएंगे या पानी से चलाएंगे?
तेजस्वी ने कहा भी था।
तो ये एक जो नफरती एजेंडा है, दरअसल ये बिजनेस एजेंडा इनका अलग चल रहा है अभी सर, लेकिन नफरत कॉमन सिटीजन के लिए, आम नागरिक का दिमाग खराब करना, और जो सड़क पे रेहड़ी बेचने वाला, मैं आपको बता रही हूँ मयूर विहार जैसे इलाके में अब लोग ये पूछने लग गए हैं कि पूरा नाम क्या है, असली नाम तुम्हारा क्या है, क्योंकि उनको लगता है कि सब्जी वाला, फल वाला, मेहंदी वाला सब, तो ये जो एक नफरत है ये सॉफ्टवेयर चेंज करने के लिए है, बिजनेस के लिए नहीं।
ठीक है, हम्म और इतना शर्मनाक है ये ये बर्ताव ये बर्ताव बिल्कुल। ठीक है। नहीं, ये बहुत ये बहुत ही शर्मनाक बर्ताव है कि इस शहरों में हो रहा है। और मैं कुछ और भी अंत में आपसे जो पूछना चाहता हूं, एक आखिरी सवाल कि देखिए भारत का जो सेक्युलरिज्म रहा है, भारत की जो संस्कृति रही है, जिसका हिस्सा हमारी फिल्म इंडस्ट्री, हमारी किताबें, ये सब दुनिया में हमारी सॉफ्ट पावर थे। इस वजह से इन्वेस्टर्स इस देश में आकर इन्वेस्ट करते थे कि देखिए इस देश के सामाजिक ताने में जितनी भी खामी हो, मगर यहां का लोकतंत्र जवाबदेह था। आप हमारी सॉफ्ट पावर को खत्म करके कर रहे हैं इस तरह की हरकतें करके। बॉलीवुड पर एक अलग किस्म का आक्रमण चल रहा है, वो हम सब जानते हैं। और जो हमारी डेमोक्रेसी है, जो हमारी रीढ़ है, हमारी आत्मा है इस देश की, उसे बर्बाद किया जा रहा है। जब आप हमारी सॉफ्ट और जो स्ट्रांग पावर है, हार्ड पावर है, दोनों को बर्बाद कर देंगे तो फिर भारत कैसे रहेगा?
यही तो विडंबना है कि ये लोग <clears throat> समझ नहीं पा रहे हैं कि ये कैसे अपने मुल्क, जिसको ये कहते हैं कि हम माँ भारती के पुत्र हैं, हाँ, अब समझ में नहीं आ रहा है कि उस माँ भारती के साथ ये क्या कर रहे हैं, उसकी हत्या कर रहे हैं, उसको डिमोलिश करना चाहते हैं।
हम्म हम्म
आप पूरी तरह नेस्तनाबूद कर दोगे इकॉनमी को।
ठीक है।
जो ये हमले इस तरह के होते हैं। अब आपने मेहंदी का जिक्र किया, ये कारोबार जो है, जहाँ जहाँ कारोबार माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोगों का कुछ खास क्षेत्रों में है, उसको बर्बाद करना।
हम्म हाँ।
एक और बात आपने बड़ी महत्वपूर्ण कही फिल्म के बारे में।
हम्म
देखिए आज इस दौर में इन्होंने मीडिया पर पूरी तरह कब्जा कर रखा है, उसको टीवीपुरम बना दिया है।
हम्म हम्म
ये बॉलीवुड को भी फिल्मपुरम या नोएडापुरम बनाएंगे।
हम्म
इनकी इनकी इच्छा यह है कि कहीं भी फिल्मों में एक नॉर्मल ढंग से जो फिल्में बनती हैं वो न बने, सिर्फ इनके धार्मिक कम्युनल एजेंडे के
हम्म हाँ ठीक है। ठीक है ठीक है,
देखिए अभिसार,
तहत फिल्में
चलिए, बहुत दस
मेरा खाली एक
बनाई जाए।
सेकंड दस सेकंड उससे ज्यादा।
एक मेरा मानना है कि ये जो पूरी नफरत का एजेंडा अचानक खोला है, दरअसल देश को जोड़ने की जो प्रक्रिया चल रही है, जो बुनियादी सवाल है उसके प्रति जो आकर्षण है, उसे खत्म करके दोबारा गाड़ी नफरत की पटरी पर आए, इसकी साजिश रची जा रही है देश को तोड़ने के लिए।
ठीक है ठीक है, चलिए। और इसकी वजह बहुत साफ है। उसकी वजह यह है कि जब आप लोगों में नफरतें भर देंगे, जब आप लोगों को डराने लगेंगे, तो इंसान तो यही सोचेगा ना कि भाई ये सरकार है, और अगर सरकार चली गई तो 300 साल पहले जिन मुगलों को हमने कब्रों में डाल दिया था वो कब्रों से बाहर आ जाएंगे और वो हम पर राज करने लगेंगे। लोग ऐसा भी सोचते हैं और उन्हें बहुत अच्छे से पता है कि जब तक ये सोच बनी रहेगी हम सत्ता पर बने रहेंगे और जनता असली सवाल नहीं पूछेगी।
नहीं उठाए।
मगर इस मंच पर हम आपके सामने असली सवाल पूछते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया उर्मिलेश जी और भाषा आप दोनों का। इंडिया की बात में बस इतना ही। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।